नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दो शेयर के बारे में इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। सरकार ने इनको प्राइवेटाइजेशन करने का एक जो डिसीजन है वो ले रही है, ऑलमोस्ट हो चुका है। इन दो कंपनियों को चुना है सरकार ने कि प्राइवेटाइज किया जाएगा। दीपम के थ्रू आप लोग जानते ही हैं, शेयर होल्डर की लॉटरी यहाँ पे लग सकती है। बावन रुपये का शेयर Target 350, पिचहत्तर रुपये का शेयर Target 500। तो ज़बरदस्त कंपनियां ये हैं। पिछले दो दिनों में इन्होंने ज़बरदस्त रिजल्ट्स दिए हैं, रिटर्न्स दिए हैं। और हाँ, एक बार डिस्क्लेमर को रीड आउट कर लीजिएगा और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में तीन लिंक दिए गए हैं, UPSTOX, Zerodha and Angel Broking. तीनों के तीनों डिस्काउंट ब्रोकर हैं। अगर आप लोग यहाँ पे इंट्राडे करते हैं तो फ्लैट ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर आप लोगों से चार्ज किए जाते हैं और डिलीवरी बेस्ड ट्रांजैक्शन के लिए आप लोगों से कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाते हैं, यानी कि जीरो चार्जेस लिए जाते हैं। एक चीज़ कहना चाहूँगा, तीनों के जो प्लेटफॉर्म है यूज़र फ्रेंडली हैं, तो तीनों के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें तीनों की सर्विसेज। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले जिस कंपनी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, नेशनल फर्टिलाइज़र्स लिमिटेड। सरकार की कंपनी है, सरकार की शेयर होल्डिंग अच्छी खासी 74-75 परसेंटेज के आसपास है। यहाँ पे ये न्यूज़ पहले ही आ चुकी थी कि 20 परसेंटेज स्टेक जो है गवर्नमेंट यहाँ पे सेल करना चाहती है थ्रू ऑफर फॉर सेल। और इसके लिए जो मर्चेंट बैंकर हैं, ब्रोकर्स हैं, लीगल एडवाइज़र हैं जो कि सरकार को असिस्ट करेंगे इस ट्रांजैक्शन के लिए, उनको इनवाइट किया जा रहा था। तो कंपनी के बारे में थोड़ा सा बताना चाहूँगा आप लोगों को, नेशनल फर्टिलाइज़र्स लिमिटेड के बारे में। ये देख लीजिए, अप्रॉक्सीमेटली 75 परसेंटेज शेयर होल्डिंग जो है सरकार के पास है यहाँ पे। और अगर देखा जाए नेशनल फर्टिलाइज़र्स लिमिटेड तो ये लार्जेस्ट, सेकंड लार्जेस्ट देख लीजिए यूरिया की प्रोड्यूसर है कंट्री में, यानी कि इंडिया में अगर देखा जाए तो ये कंपनी जो है यूरिया की सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है और इसीलिए इस कंपनी को बेनिफिट होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। और इस कंपनी के प्राइवेटाइजेशन होने से अच्छे खासे Target इसको मिलने लग गए हैं। अगर सेल की बात की जाए तो सरकार को यहाँ पे लगभग 408 करोड़ रुपए का मुनाफा जो है हो सकता है इस सेल को करने के बाद। तो कंपनी की कंप्लीट एनालिसिस हम लोग करना चाहेंगे। सबसे पहले तो करंट मार्केट प्राइस आप लोगों को बता दूं, नेशनल फर्टिलाइज़र्स लिमिटेड का 52 रुपीज़ और देख सकते हैं 18% का उछाल यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। एक दिन पहले ही मैंने वीडियो बनाया था, एक दिन पहले ही जब ये शेयर मुझे लग रहा था 40-45 रुपए के आसपास चल रहा था, मैंने कहा था कि इनमें अपर सर्किट लग रहे हैं 20% के, और देख लीजिए रिजल्ट आप लोगों के सामने ही है। एक दिन में ही अगर आप लोगों को 18% का मुनाफा हो जाए तो उससे अच्छा क्या मिलेगा आप लोगों को। ये वीडियो की लिस्ट में भी मिल जाएगा, दो दिन पहले या एक दिन पहले का ही वीडियो है। तो सबसे पहले इसके रिजल्ट्स देखेंगे। एक साल में 124% के Return रिजल्ट्स या Return Return कहना चाहूँगा, इस कंपनी ने दिया अपने शेयर होल्डर को प्रॉफिट कमा के दिया दो साल में 58 परसेंटेज, और अगर पाँच साल की बात की जाए तो यहाँ पे पाँच साल में 88 परसेंटेज से ज़्यादा के Return इस कंपनी ने दिए हैं। तो Return के मामले में अच्छा खासा परफॉर्मेंस ये कंपनी दे रही है। और एक दिन की बात तो क्या ही करनी है, 18 परसेंटेज और पहले इन्फॉर्म भी किया गया था। नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड जैसे कि नीम कोटेड यूरिया बनाती है, और आज की डेट में आप लोगों को पता है कि फर्टिलाइजर्स की कितनी इंपॉर्टेंस है पूरे इंडिया में, पूरे वर्ल्ड में। तो इंडिया में तो खासकर अब ammonia, nitric acid, aluminium, ammonium nitrate, sodium nitrate, sodium, sodium nitrite and sodium nitrate. तो ये कंपनी जो है chemical as well as fertilizers बनाती है और इंडिया में तो इन प्रोडक्ट्स की बिक्री होनी ही है, और इसीलिए Privatization अगर हो रहा है तो सभी लोग यहाँ पे इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। मार्केट कैपिटलाइजेशन 2590 करोड़ रुपए का, करंट मार्केट प्राइस 53 रुपीज़ के आसपास का है और अपने 52 वीक के हाई पे है ये शेयर। और साथ ही साथ आप लोग अगर देखेंगे तो कंपनी के पास कैश इक्विवेलेंट जो है 17 करोड़ रुपए के और डेट कंपनी पे अपने मार्केट कैपिटलाइजेशन से ज़्यादा का है। तो जिन व्यूअर्स को डेट वाली कंपनियां पसंद ना हो तो वो यहाँ पे इसको स्किप कर सकते हैं। साथ ही साथ जिन लोगों को यहाँ पे Privatization की जो न्यूज़ है वहाँ पे होप दिखती है, जैसे कि मुझे खुद होप दिखती है कि इन कंपनियों की ग्रोथ एक्सपोनेंशियल ग्रोथ देखने के लिए यहाँ पे मिल सकती है। तो आर ओ सी लगभग साढ़े पाँच प्रतिशत का, Return ऑन इक्विटी लगभग साढ़े नौ प्रतिशत का, हाई डिविडेंड यील्ड वाला ये शेयर है, one decimal seven nine percentage की यहाँ पे डिविडेंड यील्ड है शेयर के पास, तो अच्छी खासी डिविडेंड यील्ड वाला ये शेयर है। अगर देखे जाएं इसके पीयर्स तो Coromandel International, Chambal Fertilizers, F A C T, G N F C, R C F, G S F C और नेशनल फर्टिलाइजर्स। इसको ही क्यों यहाँ पे चुना गया है ये तो रीज़न सरकार जानेगी, लेकिन यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो प्राइस टू अर्निंग रेशियो काफ़ी चीप है इसका अपने पीर से, कंपटीटर से। साथ ही साथ अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात की जाए तो सरकार जो यहाँ पे एक क्या है प्रमोटर मान लीजिए, तो प्रमोटर है सरकार, तो 74% से ज़्यादा की शेयर होल्डिंग सरकार के पास है। FII ने यहाँ पे नामात्र की शेयर होल्डिंग बना रखी है zero decimal zero nine. D I I की अगर बात की जाए तो two decimal one nine percentage और पब्लिक की बात की जाए तो 23 परसेंटेज की यहाँ पे शेयर होल्डिंग है। तो DII ने जो कि पहले बहुत अच्छी खासी शेयर होल्डिंग यहाँ बना रखी थी, अपनी शेयर होल्डिंग बेच दी है। लेकिन अभी जो न्यूज़ आ रही है ज़बरदस्त न्यूज़ आ रही है। और ये देखेंगे अगर आप लोग तो नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड बावन रुपये के आसपास ये क्लोजिंग इसकी हुई है और काफ़ी अच्छा खासा उछाल देखने के लिए मिला है। लेकिन अपने ऑल टाइम हाई जो कि 2017 में इस कंपनी ने बनाया था छियासी रुपये के आसपास, वहाँ से अभी काफ़ी दूर ये शेयर है। अब आप लोग कहेंगे कि 350 का Target किस तरह से दिया गया, तो जिस तरह से इस कंपनी ने रिजल्ट्स दिए हैं आगे आने वाले एक साल या एक साल या डेढ़ साल में मान लीजिए ये शेयर जो है Target हिट कर जाएगा और ज़बरदस्त Return आप लोगों को बना के देगा। तो पहली कंपनी है यहाँ पे नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड।
दूसरी कंपनी के बारे में बात करना चाहेंगे, government plans 10% share sale in Rashtriya chemicals and fertilizers. जी हाँ दोस्तों, राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स में ऑलमोस्ट 10% सेल गवर्नमेंट करना चाहती है। और ये क्यों करना चाहती है, इसके लिए भी सेम OFS यहाँ पे ला रही है कंपनी। यहाँ पे भी ऑलमोस्ट अगर आप लोग देखें तो 75% का जो स्टेक है वो गवर्नमेंट के पास है और गवर्नमेंट आज की डेट में धीरे धीरे क्या कर रही है, डिसइन्वेस्ट कर रही है PSU स्टॉक में। जिससे अब ये क्यों कर रही है सरकार ऐसा? सरकार इसलिए कर रही है क्योंकि प्राइवेटाइजेशन होगा तो नई टेक्नोलॉजी आएगी, वर्कफोर्स नहीं आएगी, स्किल्स मैन पावर आएगी। वैसे तो यहाँ पे भी है, लेकिन इनका जो आउटपुट है वो इंक्रीज़ हो जाएगा और नई नई टेक्नोलॉजी मिलने से, वर्कफोर्स मिलने से यहाँ पे इनका प्रोडक्शन अच्छा हो सकता है, इनकी जो प्रॉफिट ग्रोथ है अच्छी हो सकती है और साथ ही साथ सरकार को यहाँ से पैसा भी मिलेगा जिसको कि वो अदर्स, अदर कामों में लगा सकती है। तो राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइज़र्स लिमिटेड ये मार्केटिंग करती है फर्टिलाइज़र्स की एज वेल एज केमिकल्स की, मैन्युफैक्चरिंग एंड मार्केटिंग दोनों करती है। कंपनी का अगर मार्केट कैप देखेंगे तो चार हज़ार एक सौ सत्तासी करोड़ रुपए का है। Current market price almost seventy five rupees के आसपास, 52 वीक का हाई एटी रुपीज़ और 52 वीक का लो बाईस रुपये का है। डिविडेंड यील्ड, शेयर की डिविडेंड यील्ड अगर आप लोग देखेंगे तो हाई डिविडेंड यील्ड वाला शेयर है, three decimal seven four percentage की यहाँ पे डिविडेंड यील्ड है। अगर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखा जाए तो लगभग साढ़े सात प्रतिशत का, रिटर्न ऑन इक्विटी लगभग आठ प्रतिशत के करीब है। और डेट अगर देखा जाए कंपनी के ऊपर तो दो हज़ार दो सौ नौ करोड़ रुपए का और कैश इक्विवेलेंट एक हज़ार पाँच सौ पिचानवे करोड़ रुपए का। तो ये कंपनी अपने डेट को रिड्यूस कर रही है। प्रमोटर शेयर होल्डिंग यहाँ पे काफ़ी अच्छी खासी है। अगर हम बात करते हैं कंपनी के सेल्स की पिछले तीन सालों की, तो 2018 में 7,255 करोड़ रुपए की सेल्स हुई थी, 2019 में 8,885 करोड़ की और 2020 में नौ हज़ार छः सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए की। तो कंपनी की सेल्स जो है हर साल इंक्रीज़ हो रही है, जो कि एक पॉजिटिव इंडिकेटर है। अलग से सरकार यहाँ पे प्राइवेटाइजेशन कर रही है तो अच्छा खासा उछाल शेयर में देखने के लिए मिल रहा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो 2018 में 160 करोड़ का, 2019 में 436 करोड़ का और 2020 में पाँच सौ सत्तासी करोड़ रुपए का। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट में तो इसके एटलीस्ट 300 से 400 प्रतिशत का उछाल आया है पिछले 2-3 सालों में। शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर देखेंगे हम इस शेयर का तो FII और DII ने भी स्टेक यहाँ पे उठा रखा है। FII के पास है zero decimal seven eight, DII के पास three decimal two seven, promoter के पास 75% एंड पब्लिक के पास 20% से ज़्यादा का। अब आप लोग कहेंगे कि DII और FII ने बहुत कम शेयर होल्डिंग यहाँ पे बना के रखी हुई है। तो ऐसा नहीं है। आप लोग मार्केट कैपिटलाइजेशन देखेंगे दोनों शेयर का तो स्मॉल कैप शेयर है और स्मॉल कैप शेयर में अगर FII और DII ने इन्वेस्ट किया है तो आप उनकी ग्रोथ देख सकते हैं बाद में कि कितने ज़बरदस्त वहाँ पर रिजल्ट्स आप लोगों को मिलेंगे। पिचहत्तर रुपये का शेयर और ये देख लीजिए बारह प्रतिशत की उछाल और राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर्स साथ ही साथ नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड दोनों का वीडियो कंपाइल करके एक ही वीडियो में मैंने डाला था और दोनों कंपनियों में रिजल्ट्स आप लोगों के सामने हैं, रिटर्न आप लोगों के सामने हैं। साथ ही साथ अगर पाँच साल का यहाँ रिटर्न देखा जाए तो 90 परसेंटेज, दो साल 46 परसेंटेज, एक साल 82 परसेंटेज का रिटर्न इस कंपनी ने दिया है अपने शेयर होल्डर को। और इसका Target पाँच सौ रुपये इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, जैसे ही प्राइवेट के हाथों में ये जाएंगी, ये न्यूज़ अभी आई ही है, जैसे डील क्लियर होगी वैसे वैसे इसका प्राइस बढ़ता चला जाएगा। तो यहाँ पे देख लीजिए पिचहत्तर रुपये के आसपास ये शेयर ट्रेड कर रहा है और ऑल टाइम हाई अगर देखेंगे तो एक सौ एक रुपये का, जो कि 2018 में बनाया था इसने 101 के आसपास या उससे ऊपर का, वहाँ से अभी काफ़ी दूर ये शेयर है। तो अच्छे खासे दोनों के दोनों शेयर हैं। दो शेयर बताया आप लोगों को, सरकार यहाँ पे डिसइन्वेस्टमेंट कर रही है, Privatization कर रही है, अच्छा खासा उछाल देखने के लिए मिल रहा है। मैं तो कहता हूँ साल डेढ़ साल में अच्छा खासा रिटर्न यहाँ पे जनरेट होता हुआ आप लोगों को दिखाई दे सकता है। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में तीन लिंक दिए गए, UPSTOX, Zerodha and Angel Broking, तीनों के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और इंजॉय करें तीनों की सर्विसेज। अगर आप लोग यहाँ पे इंट्राडे करते हैं तो flat twenty rupees per order charge किए जाते हैं। डिलीवरी बेस्ड ट्रांजैक्शन के लिए कोई भी चार्जेस आप लोगों से नहीं लिए जाते हैं, यानी कि जीरो चार्जेस लिए जाते हैं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बगल में जो बेल का आइकन है उसे प्रेस कर दीजिएगा। इससे होगा क्या कि Share Market की जो लेटेस्ट अपडेट है वो आप लोगों तक पहुंचती रहेंगी और हम लोगों को इंकरेजमेंट मिलेगा और अच्छे अच्छे VIDEOS बनाने के लिए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।